शिक्षार्थियों, तुम लोगों को टेस्ट के लिए क्वेश्चन मिला है NCF 2005 में शिक्षक शिक्षा के बारे में क्या कहा गया है, है ना? तो उसके बारे में मैं बताती हूँ। NCF 2005 एक बहुत अच्छा दस्तावेज है जो स्कूल एजुकेशन के बारे में समग्र बात कहता है। उसने NCF 2005 ने ये बताया है कि जो शिक्षक ट्रेनिंग लेकर एक वर्षीय बीएड पाठ्यक्रम करके आ रहे हैं वो स्कूल के लिए अप्रासंगिक हो रहे हैं, क्योंकि वो रूटीन में एक ढर्रे में शिक्षक बन के आ रहे हैं, जबकि उस पाठ्यक्रम में, उस पाठ्यक्रम की अवधि में, उस पाठ्यक्रम के स्वरूप में परिवर्तन होने की आवश्यकता है। वो कहते हैं कि हमको ऐसा शिक्षक चाहिए जो क्लासरूम के नॉलेज को बाहर ले जाए, जो बच्चों को पाठ्यपुस्तक की वस्तु को डेली लाइफ में उपयोग करना सिखाए। हमको ऐसा शिक्षक चाहिए जो बच्चों से प्रेम करे। हमको ऐसा शिक्षक चाहिए जो सीखने सिखाने में तत्पर हो। हमको ऐसा शिक्षक चाहिए जो समय पड़ने पर राष्ट्रीय संदर्भ में सोचने के लिए बच्चों को विवश करे और हर मुद्दे पर हर व्यापकता से बच्चों से चर्चा कर सके। ऐसे शिक्षक के लिए ज़रूरी है कि उसको जब प्रशिक्षित किया जाए तो अभिव्यक्ति का अवसर मिले, प्रशिक्षार्थियों को केंद्र में रखकर पाठ्यक्रम को तय किया जाए, उनको ऐसा अवसर प्रदान किया जाए कि वो अध्ययन अध्यापन की प्रक्रिया में, यानी जब वो लेसन प्लान बना रहे हैं, जब वो क्लासरूम टीचिंग कर रहे हैं, तो अपने स्वयं की सोच को, अपनी स्वयं की समझ को बच्चों तक दे सकें, ये उनको स्वतंत्रता दी जाए। हमको एक ऐसा शिक्षक चाहिए जो बच्चों के प्रति, बच्चों की सामाजिक पृष्ठभूमि के प्रति भी जागरूक हो। इन सब बातों का आ, समावेश करते हुए शिक्षक शिक्षा का कार्यक्रम तय करने के लिए NCF 2005 कहता है। एक पाठ्यक्रम जो लचीला हो, एक पाठ्यक्रम जो राष्ट्रीय मुद्दों पर आधारित हो, एक पाठ्यक्रम जो आ, सामाजिक मुद्दों के प्रति अवेयरनेस लाए, आदि आदि बातों को कहने के लिए NCF 2005 ने हमको गाइडलाइन दिया है। उससे रिलेटेड जो पाठ्य सामग्री है वो हम तुमको भेजेंगे पीडीएफ के माध्यम से, तुम उसको पढ़ना और ये देखना कि पहले का पाठ्यक्रम जो एक ढर्रे में था, हर्बर्ट की पंचपदी से ही शिक्षक पढ़ा सकता था क्लास में, ऐसा अब नहीं है, बल्कि उसमें नवीनता है, वो तत्पर है, वो द्विवर्षीय पाठ्यक्रम के विषय में अभी जो तुम लोग जाने हो वो अब NCF 2005 ने वैसा कर, करने के लिए कहा था, वो अब लागू हो गया है और उस पाठ्यक्रम में ये सब बातें हैं जहाँ पर प्रशिक्षार्थी पूर्ण रूप से एक शिक्षक बनकर निकलता है। तो ये क्वेश्चन का आंसर तुम लोगों को मिल जाएगा, ठीक।